मध्यां तरी ना माझा सोबद एक गोश्ट घड़त होती, मैंजे माला रातरी मधित जाग एची आणि कैतेरी पेस्ट्री कि मां मिठाई आसे गोड पदार्था खाऊ आटाएचे मिजे वा या प्रोब्लेम विष्वह माझा कली जानी महीतरी निमना सांगीतलः ते वा तैनी माला तैन्सी अग चार वेगगे प्रोब्ल्लम सांगीतलः मैंजे कोगी स्टेस मैनेज़मेंट कोणाला जमत न होता, कोणाला PCOD, PCOS से प्रॉब्लम सुरू जाले होते, कोणाला थाइरोइड जा प्रॉब्लम सुरू जाला होता, कोणाला मूर्स्विंग्स होत होते तर या सग्या बाबद न अपलेला डिसकेशन करना फार महत वाचा है, और असाच एक हेल्धी डिसकेशन करना साथी, आज डॉक्टर मृदूल कुम्भोजकर आपले कड़े आले है, और मैं मी तुम्चे खुब-खुब मना पसंद स्वागत करते हैं, बोल भीडूचा मंचा आणि तुम्ची आमचा प्रेक्षा काना थोड़ क्यात ओड़त करूंधा प्लीज, तो नमस्कार, मी डॉक्टर मृदुल कुम्भोजकर, माजा MBBS जाला है, त्यानंतर पोस्ट MBBS मी मास्टर्स केला इंटू पबलिक हेल्थ नूट्रिशन, त्यानंतर सध्यात्यात्यात्या मेंबर आहे अफ दी लाइफ नूट्रिशन कम्यूनिटी आणि अत्ता मी कोलापूर, राजारामपूरी थे लोग आप नूट्रिशनिस्ट आणि कार्या रता है वेलकम पुन्हा एकदा, मी अत्ता प्रोब्लम माझा सांगेतला तो राजा क्रेविंग होता, माला वट्टे तला इमोशनल इटिंग असा अपन महनूशक तो साइंटिफिक टर्म ताजी तर मूली तुम चाड़े अचा कॉंट प्रकार चे प्रोब्लम्स जासता घ्यून य तीचा में मंझे कि तीला स्ट्रेस प्रचंड आहे, मंझे अगदिच ती जस्ट अडोलेसेंट असुदेथ कि मां 25, 30, 35 मां लिया सुदेथ, अगे, स्ट्रेस में फाक्टर, दुसरा साहे कि ओबेसिटी दुसरा कारण आहे तीचा त्यान अंतर जे अपन बखतों कि फेशल ह मां बखता है कि ज़ेश स्ट्रेस बाडले हमोले तीच सगल एक मेटाबॉलिजम भिघडला चाया पचाय एक क्रिया जिमन्टव अपन तीच सगली विस्खलीत जालिया आजि त्या मोले तीचे होनारे मूड स्विंग्स, ओके कि मां चीड़ चीड पना त्या सगला तो खु प्रसीजर जरी आला तरी ती एका मेंटल ट्रॉमा तुन जात हसते कारण ती खुब डप्रेसिंग गोश्टा है का बाई साथी एका स्त्री साथी की नाच्रल प्रेगनंसी ले इशुए तो है आणि तो फक्त तेचा कारण है ती थोड़ी लट्था है तर है अत्ता खुब आणि त्या मोडे ही कम्पलेंट एको चुनी स्त्या केरण कार्व घ्रसा अठीट जसे अथे तुम्हें नाने त्रेडमिल वर आहात और तार थे रीजल्ट यह नार जना है तो, तुम्हाला mentally शांतर हाना गर्जेछे चे हैं पहलान दा मी कई महाते है की तुम्हाला मी काया मढ़ना त से की पेशेंट ना की ठर्वा तए अगॉर्डिंग ले प्लाणिंग करा आणि येस येस अशा प्लाणिंग ये अशा होना रहे आता in case शुकुन काही घरी काही पाउने आले कि मा काही जाला काही मधेज काही इश्व आला आणि ते तुम्चो काम चे तुम्हाला सब्मेट कराएचा ते कुठे तर तुम्ही तित्थे थी चिड़केली तुम्हा हजबेंट आसे नवरा आशलता है चावर राकाड़ना कि आई वर राकाड़ना असा जर जाल तरह यहाचा इंपक्ट हाये तो कि त्या महिले मधे स्ट्रेस होर्मोन सिक्रीट होता जला आपन कॉर्टिसोल मंटो अनि ती कॉर्टिसोल लवल इतके वाड़ता है कि परत तीला सगले प्रोब्लेम्स फेस करावे लागता है कि मह ती चिड़चिड केला मुले तीचा राग ते सगल होनार साइकल्स इर्रेगूलर रहतील तीचा साइकल्स एर्रेगूलर रहलाए कि पर ती विश्यस साइकल शुरू होया ती त्या मूले एकदम शांतर हाऊं अपले जी कह कामा है कि मह अपले घर डाभी प्रोब्लील लासने कि मह पोस्ट्मार्जी चासता तच कही डाभीलिते तब ते कितपत होना रहचा एक तर आर्था तुम्हीं वेल काड़ू शकता और तुम्हीं छांत फिजिकली तेचा रिजल्ट तुम्हाला दिसे लगज़ु माला वट्टा या सगया स्ट्रेस साथ पुढ़े परणाम होतो तो पीरेड साइकल वर्ती सो पुढ़ा मकते PCOD, PCOS या सगया गोश्टी आल्या तो माला जानूंग है चा कि हात काई नेम का फरक काया है PCOD, PCOS है आइकले आपन खो पन त्या बदल फार्शी महाईती नस्ते मुलीन मदे तो ते प्लीज सांगा डोप्रा येस सो बेसिकली PCOD आने PCOS है तस ओवर्लापिंग चाहिए आता जहां डी फाक्टर है तो तेमा इस पॉलसिस्टिक ओवरियन डीजीज ओके मंजे जे ओवरीज आहे त्या ओवरीज इम्मैच्वर सिस्ट तयार करता था आणि एक जनरल महाईती है कि मुलीन चे जे ओवरीज आते एस्ट्रोजन सिक्रेट करता था आता मेलाहया मोले तीलाम अइधि चन्वर केस एμε कि मुआ अपल्या अपरस वरती है रहार्य सेइन अहे गजह मेलाहया स्टो चेश टलम चेश बरेट रहाते है जोड़ाह न डुन險 करता तिल्ह fø्डिक ना угरलन द चेशी घ्यर्हों सर्कुलीन लिणशन शलॉ स्थ मनको यह तो तेम्हा तीचा सिंड्रोम मंजे एक क्रॉनिक कंडिशन जाले ओके मंजे ती खूप काड़ा पासन होती पंट्या मुली ने इग्नोर के लो तीचा वेट वाड़ते तीला माहती है तीचे साइकल इर्रेगुला तीला माहती है शीजले कि हो माला यह ते दोन-दोन महिना आतेचे काई वाट अपते हैं गरने वाड़ते हैं यहला ना सर्दीकों थपास्टाप आहसे काई संटम सेतना है ते आमोले ती परत इग्नोरन्त है तीसरा तीला माहेती है की चिन लखेस है थे तकी मा थोड़ा होता है था तो ती आशा लघलेचा लेजर करती है पर तो बेबी हा वास्त, तेम्हा हा इश्व ये तो, तेम्हा तुम्ची गायनायक मन्टेमा की तुला अश्याशी हिस्ट्री योड़ा आहे आने तुझे वजन जासता है, तु डायरेट वजन कमी करून माझा कड़ेगे, तेम्हा अपन डिस्कॉशन करूया, आता तीचा दुसरा स् हा लुषके बाति गायर्इट हमानायक मन्टेमाक पेक्योशन के यह याव तुम्हा आतु सप्सक्वडग्यों काहसी जन्यूएन प्रश्न पढ़ला है कि वजन हे कायम जासता ओवरीटिंग मूलेच वाढ़ता कि तयाला कई वेगी कारण आहे तो एका शब्दात जरुटता तर नहीं कारण मुल्टीबल फैक्टर्स है अपन मंटो कि अधिपसनाच में लहांद परना पासनाच अशिया है तर त तक अहे चेना बिलीव सस्तत कि अपन तशेच वाढ़ता अलो तशेच वाढ़ता अलो तस अगबु गबु बाढ़ होता हो मते तशेच धस्ट पुष्ट बाढ़ा है कि मासे चान हे बाढ़ा है तो ते तस तक करुन-करुन ना तर पोटाचे कपासिटी ही वाढ़त जाते यानि मा अपन इवेंचुली खात रातों अता हे लहान पना पासन ते अडोलेसेंस जर्नी जाली तया चान अंतर अत्ता बगितला तर मुली ना प्रचंड स्ट्रेस है मंझे कुटला ही गोष्टी स्ट्रेस है तो अगदी काही मंझे ते रिलेशन्शिप से श्वास दील कि म स्ट्रेस है कि तुमछा वजन वाड़ा परत मदद करता है तो अमोट रहा कि शानत राना ही अता सध्यातर ही खूपच महत्वाचा है तो एक फैक्टर असा ना ही बूलु शकता काहना है कारन का अगद त्रेस वाड ला की मग ओवरीटिंग होता है ओवरीटिंग जाला कि प मल्टिबल फैक्टर्स आए तो अगेन आपन ओवरूर्टिंग बदल बोलतु है तर माला अथाऊ लग हाई कि मी जासता खले का यह तर मी बड़ापाँ खलना है वी बर्गर खलना है अपन या बदधल, जंगफूड बदधल बोलतों, ब्रेड बदल बोलतों, तर अपन प्रकल ङौन, यांद बदध बोल तोरी सु जंगपूड खातो है पंड टिकड़ लोक ते प्रोपर जेवन मनून जेवता तर खरच भारतात एवड़ी नेगेटिविटी का है जंगपूड विशए ते माला जानूंगेचा है जाएष़ा तुमां आल इसकी अमेरिकेची तर णॉड़ावट कि त्यंचा ते जेवन आ है मनून अमेरिका राइटनाव प्रेटनाव दे कापिटल ओव बश्चीती ना तर तद्धा आपन अपन अपन इंडिया भारत आपन सक्ट्र कॉपी करता उच्छा एश एला अमेरिके प्रचंड प्रिजर्वेटिव एड होता तिथे अजीनो मोटो असतो ओके नंतर ऑईल कुटला तेल वापरला जाता है माहिती ने जे जंक बाहर खातो है पड़ तर ती गोष्टा है आता दूसरी गोष्टा अशी है कि अजसा तू महणा लिए इसके बेकरी प्रोडक्च असत प्राइबड व्άν करा की मिलArgy लिए तेंन इससा ने जामिए लिए ज़्या प्रफिश कोता है थी छुप मोष्या दो फसीन तरफिश कोता मुझमा था梠ी है ड्या maior प्रश्च होता है चुप्स हें ने खालेक्स हां आपका हentyए अठाबड़ जाता है तर एपन मरण तर गरस अपन ग्रेंस और सीरियल्स याज वापर इतका करतो है त्या मुले सगला metabolic जा disorder जायत मझे PCOS, thyroid, diabetes यह असले इतका वाडता है मंझे भाजा खा भाजा खाना प्रोब्लम नहीं पर अपन सगला पसना उठाशन पोहे उपमा डोसा इडली यह खातो है सगले ग्रेंस आले, तरहें ग्रेंस कमी करा तुम्ही जरू खुडून सगली स्प्राउट्स खाले तरह खाना गाहिस प्रोब्लम नहीं मंझे प्रोटीन इंटेक जासता जाला पाई जासा तुमसा मनना अल्च अजुनिक तुमसा मनने कि फैट्स खान अपले शरीरा साथी चांगले पन मीतर मंझे माझे आईवाबन करना इक ताले कि कि छीज खाओ नका बटर खाओ नका फैट्स पास लाम रह पन एक्जाक्ट उल्टी तुम्ची थीरी त्यहां माक्च साइन्स का है अपन सग्राने लाहन पना पासनी जे शिकावला गे लेला है राधर मी पन जे शिक्ली है तिस स्गटा उकी चोथ होता है यह ठामपनी सांगुशक्ते मी, कारण MBBS ला Science of Medicine आहते, जिधे भी शिकले तिस तगल आउश्दान बद्दल होता हूं, तिधे Food Science की माँ डायेट है नाही शिकावले जाते, जे तु तु तुझा अई बबनी शिकावले तस अच माज़ ही होता, ते एक कॉंसेप्ट होती डोक्यात, पड़ मग नंतर, जे वहां मी प्रैक्टस मादे उतरले, ते वहां पेशेंट सीएथ होते, ते महां अबजर्व अशिकोष्ट बगितले, कि यहां सगलाचा कॉज, ही ती व्यक्ति जाड़ा है, यह बगितले जातना है, बंज़े एक पेशेंट दोखेंट आले तीला संदे दुखी जाता होता है, तो डॉक्तर एक बेसिक प्रिस्क्रिप्शन लिहुन देतात, जातात, पड़ मग तीचा कड़े बगून, असे रहे ने कांसेलिंग कि पहले तुम्हें वजन कमी कराला पाई जाको तुम्हें, तो यह होत नहीं है, अन्न दोखके की कस्ते करान अवलेबल था, अपने लिक ख़णी करान लिए तुम्हें है, अगदे बोलता है बन जालीं गोली लिए, निगेज बंद भाला पाये है, ठीक है ना, डॉक्तर देना। जाए को जाता है, जालीं प्रीव धील वालेगई है। नहीं है, जाओना है पाय यह जो माला कर ला ते मा बींग गो मेडिकल स्टूड़ेंट माला माई आई तो कि रेमिडी आए फक्त फिजिकल एक्षिकल एग्जराईज और नूट्रीशन तर रारथा तमी सब जरनी सुरू के ली आणि तर चाम अधे ट्रेनिंग वेट रेनिंग होता हुँ नंतर मी कम्प परत ना परत वाडलल नहीं है। यह कंप्टलेंट असते लोकांचे कि परत गेन होता है। तो ते वाडलल नहीं। तर हलो और रीजव एका कआरण है कि मी अतता सांगती है तर फाल है फैला है फैयला है, फैसे है है क्या कोलेस्ट्रोल इज वीयर फ्रेंड, 17.3 kumolence if you. सो क कोलेस्टरोल ने बने थां, कोलेस्टरोल ने देख है कि घुटामिन D3 नीализ। कक्र फीदिनथाने कोल्सटडरोल ने चल्ड़ केमिकल नीम बनसा थां! ते हमी उब भॉर्मोन साइकल आपने का भॉलेस्ट्रोल निया निया अपन इस समय आपने का घाबभा ज़ा ज़र राहिए असल तरह फ्यॉर ओप शुगर शुगर इस पोईजिन रादर शुगर इस ड्रग मनेल मी फैट चांगले अता है अधा मधे परत असे तकी चांगले मन्जे कसो असो जर तेला ची वर तरवी असे तो चांगले का तो तस नहीं पहलां दा ट्रांस फैट्स आणि डायेटरी फैट्स यह फरक यह जे पावभजी इसल कि माँ वडाबाव आशील है जे माँ तरू तर्डू तरल जाता न्टे मल्टिपल टाइम्स त्या तेला तरल जाता बाहर आपन बखतों तरतेना ओच अगले ते तेल खराभ है कि आम ते रिफाइंड वयल है अधा में भीतर हमसे नहीं तो तूप कि माँ ओलिभ प्रे बनावना जेवन इस बेस्ट, त्याचा नंतर नेक्स्ट, क्रोनलोजिकल बगितले तर कोल्ड प्रेस ओईल, अपले लाकडी घनातील, त्याचा नंतर मग ऑली बटर, लास्ट, यहाचा तुम्हें कुक केला, अगदी अमोल्ची अपले पाकेट, त्याचा हाफ कट करों तुम तुम्हें जर दोन चापाते खाल लिया, तर मात्र कोलेस्टोल वाड़े, अच्छा मंजे, त्याचात सुधा वेगवेगया काटिगरीज आहें, बरोबर, सो हेल्दी इटिंग बदल आपन बोलतो है, यानि बाहर चा खाना बदल सुधा अपन अतना मेंशन केला, सो आता, अमचा सर क्या मूली जा, घरा पसम दूर रहते हैं, मग तयाना मैस सखाना आल, बाहर सखाना आल, तर प्लस आमचा बजेट सुधा, फार कट्टू कट था, मैंजे, प्रोटीन, कि मा या सगया, डायेट चा गोश्टी आम ही करू शकत नहीं करना अमाला थोड़ा से, पर वर पहला मील, एक चार आंडी घितली आपन, तर किती आस तेली, एक सात रूपेल आंडा असे लगता, तर ती चार आंडी तेचा आपना अमलेट के लगें गोर्जी के लिए, नुस्त तेच खायाच, नो ब्रेड आड़ी नो चा पाती, तर सोबत काही नाए खायाचे, तर ते अटाइटी फीलिंग है, और ती बुरुजी न उस्तिस खायाचे तुला अमचा ने, तर ते जहाला, तर ते जहाला, तर फॉर एक्जाम्पल लंच, लंच ला तू, टू 100 ग्राम चिकन गे, तर आता 1 kg, I think 400 रूपीज लाजरा सेल, तर हाड़ली 200 ग्राम गेहाचे थोड़ वह ज़ी, तर ते परत बॉट परत अज़ाचे, तर तो डायटम अज़ाएटा अगाचे तर फीलिंग, ज़ी भागव ज़ी पुचे में और तो नमीट साटे गरा, तो नमीकर टेन टोमाटों, तो आपले, अपले, स्पैसे घाले से normat, को यह ज़ीं डिघे हालाँ कि ज़ी बावल उफ सालड कि मां शेपू ची बाजी मेथी ची भाजी अपने जे काई पाले भाजा अपने जा अवेलेबल अगे कड़े पोकडा जे काई कुटली असल थी नंतर कोबी असल फ्लावर असल यहां सगला तैंची एक खादी भाजी ड्राइ भाजी केली ती परत थोड़ा स चिकन की मां परत दो रांडी खालेस तीन मिल्स है सफिशेंट मधे काई खाया नहीं रादर मधे असल खालेस तर मधे भूक च लागत नहीं और लागली तर यूगन हाव ब्लाक कॉफी ती भूक परत अप्रेस करता अथा ज़र काल्कुलेट केल तर सकाल ची चार अंडी पर तर दोन्षे ग्राम चिकर अनि अंतर परत पनीर घतलास तर अरांड बाउट बाउट नहीं रांड बाउट नहीं तुला डायेट वदन प्रोटीन जाते है तर वन ग्राम पर केज अव बॉड़ी वेट अग्डिंट तो डॉड़ी वहो मन नहीं जा है अगदी फर्स्क्लास प्रोटीन सोर्स गिलाँ तो यह तो अमिन डन हैट जा किती मन्तली कोश्ट यहीं मक्ति काड लिए लिए पाथाजार के थीछार होई जो फिछीट प्रोटीन जाते है जाते है अप्रोटीन इंटेक बदल तुमीं सांगता है अनि तुमीं अंडी चिकन मटन है सगर मेंशन क पना तब वेजिटेरियन लोकान नी प्रोटीन साथ ही काया करागा? इस था करता है। आता हुप्र Corda & कुन्हिं कने का द स्कूलास में Orai घरकतीन को जाए है, पर अफि जर्ल से ने कुछुम्हा। था कि रुषैंटी मान जर्टेरियन थो प्रोटीन मेंन प्रोटीन कपने ने करने वरकल पर्सक्राशों कि मraint 77 005 जातो है, दही, दूद, तूफे, सगड़ जे मिलत गेले अपलेला, ते नाच्रल अधी पासना घेता आलो लाहन असलिया पासना, सो एकदम अज अधे सगड़ करना है थोड़सा डिफिकल्ट है, आणि डैरी नोको आता ही, तसा चाले डैरी प्रोड़न, तो अधे लिए, तसा नाई है, डैरी पाहे जे रादर फुल-फैट मिल्क जे आसता, ते एकदम बेस्ट है, तह चाले पन टॉनड़ा है, सकिम्ड़ा है, असही काई नोको, तो फुल-फैट मिल्क हा तुमचा, साही सकट वगरे, कि मा साही तशिन उसती, फेटून, क्रीम करूं ता सखाव शकता, राइट चीज आहे पर अधे, है इतका हाई कैलरी आहे, है पन पोड़ भरनाज हो गायते, ओके सटाइटी लेवल्स तुमची अचीव होते है चाले, तुम्हा तुम्हाला साइडला भात हावाय और हे नाई लागर। शेडियूल वाइस तुम्ही माला सांगता है कि काय कधी खायचा, कि मां किती खाव शकतो, और दिवस भरा चे तुम्हे भूख थारू शकते आता, कॉंपिटिशन यूड़ी वाडलिये, प्रत्यक फील्ड मधे इतका टास्क वर टास्क अणी सतत बीजी शेडूल, लोकाना श्वास गहला पन जागा नसते, आणी अशा वळलेला तुम्हा ते डायेट फॉलो करना, और खाना, वेल चावले खाना, जोपना, ये सग् अशा वळलेला तुम्हा तुम्ही रूटीन कसा मैनेज कराईचा, मैंजे ते माला गाइड कराईचा, तो प्लान यूवर, मैं हे पन बोली है, ट्वीटर वरती वगरे बोली है, कि प्लान यूर 5-9, बिफोर प्लानिंग यूर 9-5, एक जन्रल अपन बगितला की, जॉब ट अश्ता हो देत, ता पाच ते नौ हा इतका चान मॉर्णिंग पीरिड है, तो तीथे तेमा एक्जरसाइज करना, प्राणायम करना, थोड़ा फार मेडिटेशन करना, सगल करून, चान पे की हेवी गुड नाष्टा, जाम अधे, और नुट्रेशन है, जे प्रोटीन से और अधे, फैट्स मत न मिलता, काब्स नाही, मंझे, पोहे उपमा नाही, ते खा नकाई तरी, आणि त्या नंतर विए, डन विद इस थिंग, आणि मग तुम्ही रेडी हून, तुम्चा कामाला जाता है, यह जा फाइदा हासा, कि तुम्चा लवकर उठना एक होईल, आणि दूसरी कोष्ट पूर्ण दिववस बर तुम्हाल एक एनरजेटिक फील एता, ते ठकन जा है ना, ते नाही होता, कारण तुम्ही सकाई उठला है, सुर्वाती ला त्रास होईल, पन एकदा पन बोड़ी ला थी हबिट लावली, ती सवय लावली, कि बोड़ी आएक ते, तुम्ही जरी आलाम लावला नहीं, तरी तुम्ही उठाल ते महां, तो हे कायम कराईचा, कि 9 to 5 अब जी 5 to 9 पन पहले प्लान करा, तो 9 to 5 माधे ना, मी कदिसको ला टाइमिंग सांगत नहीं, कि यहा टाइम ला जेवायचा, तुला मी सांगीत ला टाइमिंग, पन तुला अब बूख लाग लागली नाहीतर, तुला जेवाँ लाग लागते तुम्हा खायाचा है, बट भूख अल्खायाचा, ते क्रेविंग अहे का भूख अल्खा, पहले अल्खार, तो तो एक सपपसिफिक पूड आइटम आगो शें, कि मला रोल्स खावेसे वाटाया, पन त तुला जर भूख लागलिया और तुला कोड़ी आगदे पितला भाकरी जरी दिला तर तु खाशिल तु भूख आणि ती कडग भूख ना तो हंगर ना दोन द लगतो फार फार तीन दा मान चाला तर ते अइडेंटिफाय कराल पाया जए बोर होता है कि मान काम नहीं यानि कायतरी ओर करूया ताट इस और क्रीविंग ति थे ब्रेक लावा तुमाला चांट्रोल करा आणि जस्ट हैव कोफी औग ब्लाक कोफी वगरे ग्रीन ती ती सप्रेस करते भूख आणि पानी प्या पानी प्यून पन सप्रेस होते त्या वेलेतना तुम्चा जॉब पीरेड मदे लंच ताइन तसा ही आसतो तेम्हा तशी भूख लागना रहे वेवस्ते जेवा पर दुपार चा वेले तेम्हा मग तुम्ही तुम्ही प्रोटीन पाट्स वरती आसाल और लो कार्वर आसाल तर पर तुम्हाला सुस्ती रना करते हैं एक चीज क्यूब खाली है यह दन सफिशंट है आणी गाजर वगरे की मा काकडी की मा असा काय तरी राइट है तुम्ही परत फ्रेश हून तुम्चा सेकेंड हाफ तुम्ही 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 सुरू हो शक्रत बट आशे टाइमिंग काहिच नहीं है की हा टाइमि भूख लागते थी ओल खा दाट इस इंपोर्टेंट आइडेंटिफाई था हंगर आणी मग थी भूख लागली की करेक्ट नुट्रीशन खा ओके तेम्हा प्रोटीन्स कुठे मिलता है आणी मिलता है तुम्ही असा नाही है कि माज़ खान कुठे बाहर मिलत नहीं काय आणी मतला खाती पैटी खा आणी जी सालेटे खा सो तसा करा त्या मोले तुम्ही ठरावला तर करू शकता है हो शकता है सो बर्यापई कि अपन आत्ता यंग एज कि माँ अडिल्थोल्ड माँ बदल बोलो कि मुली नी काय केला पाई जे पर अपन थोड़ो सा चाड़ीशी कड़े हुया मैंचे ता मैने पॉज हा खूब मोठा विशय आहे और बायका ना फक्ता फिजिकल मैंचे ते हैचे अग्तोड मेंचेो होता ती है ने मोठा ने कजना बोलो warm aam बोलोग होते है त्यांट्भ एक्तोड माँ कुकल के रिद अपन हना रीका जा एकक लिशी कहा हिए नहागा मॉर्ण沯ज नियू करें तभास व मतना एक सब्सक्टाब exista है क्मी अथिवा को जो अआर्फी कर है न पड़ ही किती दी वसे ओन ओफ नस्तड़ाइट तुम्छी ती लाइफस्टाइल चाया कि तुम्ही हाँ पधर तक खाना रच नाई कि कि मा कदी तरी समोर काई celebration आसेला पन केक कापला कि अज़ पाउल आज तुम्ही स्टेज़ ला पूचा यहां कि अक्रिष पेस्ट्र sommes नगाई तुम्ही तोन चंचे खाला है तुम्ही तुम्ही नगा पड़ ने tan आपके लो पर अट वाड़ला, तही होता है, तो तसा होना नहीं, त्या मुझे काया है कि अफटर 40 पहली गोश्ट लो कार्ब तर जावच प्रतिक स्त्री ने अथता पसना जो कार्ब, मझे रिफाइन ग्रेन्स अहें सीरियल साहें, ते जरा कमी करावे, मझे एक भाकरी चाले सपाती तर नोकोच, कारण इवन त्यात ग्लूटेन है, ग्लूटेन खराब मझे एक बाड़ प्रोटीन मानला जाता, त्या ग्लूटेन नोको, कारण त्याचा ही इंटॉलरंस काही लोका नास तो, मत अचाने गैस्ट्राइटेस, परत्य सगले प्रोब्लम सेता, ओके एवन लूज मोशन होना, हे सगल, खराब सगल, फुल, मेटाबॉलिक हेल्थ बिगड़ते, त्या ग्लूटेन मोले, त्या मोले दोन तीन चपात्या खाना, हे बंद, त्या पेक्षा एक भाकरी गा हुशकता, मत ती ज्वारी आसेल, बारज़ आसेल, तर ठीक, छोटी एक भाकरी, तर दाट इस फाइन, आणि ते सुरुष्ठ हे वायचा तीने, सो वेन ती अत्त जाती है, एक पस्तिस चाइश चा एज ग्रेंज मदे आसेल, तर पुढे तीलम हाईते है कि कःधी तर ही 45 तो 50, कि में 55 परन्त पीरेट हे संपना रहे है, मैं जाना है, मैंनो पॉज आना है, सो तेन्सक्राश काहिते है एक बॉर्डी सिग्लमस देते, सिग्लस देते बॉडी हुचेते हैं, तुम्हाला सिम्टम्स जासते खाहिता, मैं सोफरास खुप होुट होुट है, तो तर चाहित निज अच्य कि अच्ट्रोजन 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 का लिगान ओधा। तर ते अपन तसा ही कंट्रोल करू शक्तो जर तीने पर तता माज़ा 35 चावर जाती है में कि माज़ा 40 आलेला है तो तीने डेली ग्लास ऑफ मिल्क एक ग्लास भर दूद प्याईचा अर्थात में महंटे कि काल्शियम सोर्से सगले अपले पूर्ण अनिमल सोर्स मदे नाच्र आलेला लागतास तील तर तुमी आगे हो शक्ता कहीं चिशुने तर ही हाँ अवेर्नेस असाला पाईजे कि आफटर 40 एकास 3 ला तीचा इस्ट्रोजन कमी-कमी होजाता आणि तैचे लेवल कमी जाला मूले क्याल्शियम शर्वर आतला कमी होता आणि माँ ओवरॉल सगले त तीने योगा करावा, मैं मन्टे तुसा प्राणायम करावा, हे सगल केल ना थोड़ा सा, ती मेंटली शांतर हैल, मेंटली काम रहाल आणि त्यास बरुबर एक चांगला जेवन, चांगला जेवन मन्जे अर्थाथ पैटी प्रोटीन, हे डायेट, हे चांगला जेवना है, सात्विक टाट, जे भेज ला एक उपमा दिली जाते, तर तस नाही है, जे ग्रीन सगल दिस्त, तर तस तुमी करेक्ट न्यूट्रिशन गेतला, और तीन एक चांगल की एक डेली रूटीन करती है तीचा एक वोकिंग, तर ये सिम्टम्स तीचा नकलत तीला कड़ना रहे करना अपले अधिचा चांगल अजी असेल वगरे तना काय कड़ाइचा कदी आपली पाड़ी संपली पाड़ी गेली राइट, ते तस अच है, त्या मुझे आपता सिम्टम्स ना स्तरी एकदम तीला जानवा लगता कारन तीचा स्वत्ता में ते स्ट्रेस होर्मोंस खुब चांग स्वत्ता करता है, भरण तैस अमें धिंग स्टी करता है, तिसमी मॉर्ण सेनर वीक्तिसए सय तना ओयए breaths कणी मॉरी का घं़ार साइट बाड़ी फारे मुर्य कारता है, तोहीं कमी कर से बाड़ी दूखी ने की तेना फेस करावे लगता है तो अशवे तेनी काई करावा येस पहला दा जर आफ्टर फिफ्टी जर अपन बगितला 50 पासोन 60 70 परयंत विदाउट जस्ट बीपी ची गोडी आहे असे जे आहे त बंजे अपले वडीला स्तिल कि माजून कॉन काका स्तिल घर आपे तेम्हा पा तीजर तुम्हीं कंसिस्टेंटली वॉकिंग, डेली वॉकिंग करता है तर त्यान अंतर आला अंतर व्यवस्ति पाना चा इंटेक है तीन चार लिटर पाने पीता हाथ व्यवस्ति जेवन जेवता हाथ, स्ट्रेस लेवल्स कमी आहे तर अफ्टर फिफ्टी चा लोकां ना पना अवेर करत गेलो, तर यू नेवर नो, तेनची बीपीची गोड़ी बंध हूँ शकते, शुगर ची गोड़ी कुणाला सेल तीही बंध हूँ शकते, आणि तेनना ते फिफ्टी पसुन्जर तेनना ते अडाप्टेशन मिलाला, कि येस, माला फिजिकली फिट राइच आणि माजी पनाशी क्रोस के लिली है, माग सेवेंटीज, एटीज मध है, कदा ची दितकात रासे नाद नाई, यहाचा एक उधारन ड्यावसर वाटेल, माजी हाज़ो बायत, आणि ते अग्ता एटीज सेवन एट, आणि ही लिटरली फिट, मंझे काईच नाई, तेनना कुटली इस कंपलेंट नाई, मंझे लिटरली इस वरी पॉजटिव परसन, खूब पॉजटिव, तेनन अंतर व्याया, आणि तेनना थरलेला आहार, मंझे लिटरली सकाल ची एकत चपाति माजी फिक्स है, मंझे कोणी होदे, कुटली पावनेगरी होदे, का ही होदे, ते ते पिश्र जासता खाना नाई, ते इतका फिक्स है, ते इतके फिट और फाइन, और काई इस इस्व नहीं है, ते मुझे सगला के उस असा मंझे, ते इथ है, ते तुम्हीं मेंटली शानत, काम भाग, और एवन्चुली एकतरी एक्टरी एग्सराइज अडप्टेशन पा तर मा तशी सर्टिफाइड ट्रेनर बगा, तीला थी पैथोलोजी महाइती आए, तीचा करूं ट्रेनिंग करा हूं गया, तसा ही ते करू शाकता, सो वेट ट्रेनिंग है 65, 70, 75 मदला ही मानूस वेट ट्रेनिंग करू शाकता, तसा काही सिश्य नहीं है, हे एक्स्ट्रीम ध साथ संपूरन ट्रेनिझ द्रात का मानूस उखर, तसा कुकर ट्रेनिग सर्था करें की जहां। वेट सेथा एक्स्ट्रीम के वेगनिजम वर्ती जी व्यक्ति आहे तीला जरुतु बगितला तर तीला बरेश सप्लिमेंट्स गहवे लागता था मिनरल्स प्रोटीन कुटला ही क्राइटेरिया जे एक न्यूट्रीशन मढण जे लागता अपलेला सगल ती काहिस फुल्फिल होतना है प्लांट डायेट मधून आणि वेगन वेजिटेरियन तरी ठीक है वेगन लगाय करता ते इवन दूद पन पीतने तक आरंटे प्राणन पासनाल है दूद नाए धाई पनीर पन नाए मंजे हे एक्स्ट्रीम खूपच एक्स्ट्रीम है कि काही जने मजे फर्स्ट्क्लास प्रोटीन सोर्स थे कंप्लीटली इथे तैंचा बंदोस होतना है मां फकत अपले भाजा आता है यह आशा डायेट ने काया होता कि लॉस हो चहरा एकदम अशा कुप कामनता थे डल दिसल राइट तर आसा सगे सेंटम्स तिला दिसूश रता है तर हे वेगन मोले होता और दूसरी गोष्ट तिला पूरे से वितामिन B सगले से बीजाए B1, B2 अपन भणतों ते उसले महत्त ने उसले महत्त वता वितामिन B12 मिलत नह तर हाथ चा एक मज़े वेगनिजम हे नाइच से मोला थे चुकी चाँ चाँ कम्पलेट पर दसा तुम इंटलिस की कार्निवोर इस एक्स्ट्रीम बट इस नौट अट एक्स्ट्रीम कार्निवोर लगाय है कम्पलेट तुम्हाला सगल डाइटरी सोर्स मदन सगल मिलता है तुम्हाला सतत भूक लागत नें तरन ते हाई गैलरी है हाई तुम्ही ते थोड़ा जरी घाल तरही तुम्ही ते वड़ा सस्टेण करू शक्ता फूट चा पासतास तरी त्यामोले ते कार्निवोर डाएट हे एक्स्ट्रीम नाइ मतना पर इत गुड अज ते करू शकता युषिक नटते हमें अधिनल फिट टोर्वा और क्रिषियर मत तुम्हाएं प्रैपट कशनिया हैं तो ते बन कराला थोड़िशी एक्जरसाइज इंटेंस एक्जरसाइज आरा लागते ती कराला हावी पर इनकेस ती स्टार्टिंग ला केली अन्टा नंतर करें आपन जिम पन आई लाओ शकत तो ती बंद जाला पन तुमचा हे डायट कंटीनिव असेल तरी सुधा आई बेट की परत रिगेन होत नहीं बंजे तु एक तीन महीने जिम केली संड और नंतर बंद जाली पन जिम नंतर बंद जाली काहितरी पनेर कीमा परत बहाजास तील सालेड असेल आणी परत संद्यकली चिकन कीमा परत पनेर तर हे इतका तु एजी मंजे सा टाइटी लेवल तुम्छा होता ता और पूर्न भूह भागली जाते व्यवस्तित निउट्रियंट्स मिलता जवड़ा बाड़ी ला गर्जे चाहत जवड़ा शरीर ला गर्जे त्या मिलता उगाथ ब्लोटिंग कीमा गैस यहन पोटा त यह सगल होत न तु आप चाहत अवर यह शरीर निचेशिएजिग तरी यू ओंच रिगविड वीट पर जिवाट जिव जॉइन जवाइन करता है कि जोईंख जाएजे जान एपक्त जाला ने बंद जाला नंतर पुन्हा तेवड़ा वजन वाडला ता है खर एकान है खर अजी भर सेल आपन खाता हो, तेम्हा एक माहिते की जिम लाजाएचा, जे काई खाऊ ना, ते बर्न होना रे, तेम्हा साथी एक तीम महने लावला है जिम, तो तेम्हा साथी रिजल्ट दिशनार, आता जिम बंध केला, पड मग तुम्छा खाणा बंध कोटा चाला है, खाणा तेचा ना, आता है जिम लावली ना, पड मंचे तुम्हीं मन्टा है कि पोड़ी भाजी को या चपाती भाजी है, लो काड मेंचे तुम्हीं कमी ठेवला ताहा रात तर ताचा परेणाम चासता दिसू शकता है? चपाती नो कोट्स, भाकरी ठीक है, एका पॉइंट ला भाकरी इस ठीक पन भाजास खाये चाबा, अउल बुरुम भाजी तुम्हीं तुम्हीं प्रशन पड़ता है कि पिध्यान पिध्या अपन वर्षान वर्षा हाएच खाद्य संस्कूरूती है अपन खात आलो है, तो तुम्हीं कसा कन्विंज करता लोका ना कि पोड़ी भाजी आहारतना करना ढ़रेक्णा Formula Radio अधि अधि चे अधिज तार्गेट्स करण करूपने जोन स्थरागन महिंन कर तार्गाहे था कर्सित्राम सेमया स्थोल FERG। काउंसेलिंग लागता, प्रत्य गुष्टी, डिप्रेशन आला है, यहादी काहिछ नहुता, ते शेता राबायची सब्सक्राइब, जरीत नी थी चपाती भाकरी खाली ना, आपो बन भायची ते उड़ा कश्ट करून, आत्ता एकतर वर्क फ्रों हम त्याताला है, लिटरली गो कि walk from home आ साकती अजेता हरानी काम हंतााया बसवन काम होता राधर, तå कोवर्ड के लिएक पांश्पारी सब्सक्राणा हे, powinni दे मेğसा नांसेलिंग नगोकती लिएक्शिंग काम होता है, अटा कशल से शाओं यहईक्स विभलु काम होता न स्पर्लश हिदा, और अटा स प्रोब्लम से त्या मुलेक आए, लाइस्टाल बिगड़ली है, यहां लाइस्टाल साथ ही थोड़सा चेंज करना, ते मनझे, जर तुम्हीं डीप गिला, रूट कॉज मदे, तर बगाल तुम्हीं कि ओईल कुटलव आपरता है तुम्हीं, तर ग्रेंस, सिरियल्स, हाँ जाले लेता चेंज, तुम्हीं तुम्हीं कड़ले, जसा तुम्हीं पहला प्रश्ण कि तुला क्रेविंग जाले होते, तो कदे विच्छार केला है कि रातरी बारा वस्ता, बटर खावस वाटलो, कि मा तुपाचा एक चमचा, नाई वाटत, कारण फैट्स अर नोट करन फैट्स करेविंग होते नहीं, वाटम पा Pioneer होते फैसन Space करेविंग होता पैट्स के पैष्टरी ब और नहीं कर नहीं होता है अपनी पैष्टीर समते चलग, यह तुम्हीं पाट केश्या बब सिठा मां से का लिवा, नाई होता पैस्या, इस नाईप्गाenden आं फ्रेल्ब्लेंग आपाइप प्रफ्लम्स नीड्स मॉड्रन सल्यूशिंग जो था था आता डायत अगा सग्याज गोष्टी बदलत सालायाइब So thank you so much ma'am, तुम चाशी गप्पा मारून खूप नवीन गोष्टी कर लिया, तुम्ही खूप नवीन गोष्टी आमाल उल्गडून सांगीत लियात, त्याब बद्दल? Yes, thank you so much, रादर मलाई थे बोलोले पद्दल, आणे खरत खूप छान वाटला, मलाई सगले अथा जे रिसेंट फैड कीमा, ट्रेंड सालो हैत, वेगनिजम कीमा जे काई, ता तैचावरती थोड़स प्रकाश ठाकता आला, नक्की काय है, आणे फैक्ट काय हैत, so thank you so much. Thank you, thank you. So, तुम्हाला अच्छा हा अपला एपिसोड कसा वाटला, मला कमेंट करूँ नक्की सांगा, आणे अशाच मूलाखती बगणय साथी बोल विडू चैनल पहत रहा.